नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे चैनल Technical With Entertainment में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखते हैं कि एक चैनल, एक अकाउंट पे क्या हम मोर एक से ज़्यादा हम चैनल YouTube channel create कर सकते हैं क्या? तो इसका जवाब है जी हाँ, आप क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए आज सीखते हैं कि कैसे क्रिएट करते हैं एक अकाउंट पे एक से ज़्यादा YouTube चैनल। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। क्या है कि यदि आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे तो उसको इससे आ, मेरा भी मनोबल बढ़ता रहेगा और मैं और भी कोशिश करूँगा और भी अच्छे से अच्छा वीडियो अपलोड करूँ और आपको जितना ज़्यादा बेनिफिट हो सके उतना मैं आपको बेनिफिट पहुँचाऊँ। और साथ में एक फ़ायदा आपका भी होगा कि यदि आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको एक नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो इससे क्या होगा कि यदि कोई भी अच्छा वीडियो और कोई भी नया वीडियो यदि मैं अपलोड करता हूँ तो तुरंत आपको मालूम चल जाएगा कि हाँ अब नया वीडियो अपलोड हुआ है और आप आसानी से उस नोटिफिकेशन पे क्लिक करके आप आसानी से देख सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़रूर से आप सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो के या कोई भी मेरा इस चैनल कोई भी वीडियो का जो आप लिंक होता है कहीं भी किसी भी सोशल मीडिया पर आप शेयर कर सकते हैं और ये वीडियो पसंद आए तो इसे आप लाइक कर सकते हैं। तो चलिए आइए सीखते हैं कि एक अकाउंट पे एक से ज़्यादा चैनल कैसे क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। आपके पास कोई भी ब्राउज़र हो उस पर आप ओपन कर सकते हैं। तो मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन किया और जैसे कि मैंने अपना YouTube ओपन करेंगे, ये YouTube ओपन कर लिया। सबसे पहले दोस्तों कि आपको जब आप ओपन करेंगे YouTube इस पर तो आप सबसे पहले इस पर YouTube को ओपन करके आप लॉगिन हो जाइए, ठीक है। अपने ब्राउज़र पे YouTube का जो भी अकाउंट है उससे आप लॉगिन हो जाइए। देखिए मैं पहले से ही ऑलरेडी लॉगिन था। तो यहाँ पे क्या है कि जैसे यहाँ पे लॉगिन था, यहाँ पे आपका एक आइकन है, ये जो आप देख रहे हैं ना मेरे चैनल का जो आइकन है, देखिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे इतना ही ये सारी चीज़ें आ रही हैं। तो मैं क्या करूँगा, जो ऊपर ये जो आप देख रहे हैं थ्री डॉट बने हुए हैं सबसे ऊपर यूआरएल के जस्ट बगल में जो मेनू है, इसको हम क्लिक करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, हम डेस्कटॉप साइट को ओपन करेंगे। तो जब से सबसे नीचे देखिए, सबसे नीचे आप आइए, सेटिंग के सेटिंग्स के ऊपर एक डेस्कटॉप डेस्कटॉप साइट करके एक ऑप्शन है और उसके आगे चेक बॉक्स है, इसको हम चेक करेंगे। जैसे चेक करेंगे दोस्तों, जो डेस्कटॉप वाली चीज़ें होती हैं वो सारे फीचर्स वगैरह इस मोबाइल वाले ब्राउज़र पे ओपन हो जाएगा। और यदि आप ऑलरेडी पहले से डेस्कटॉप पे ही यदि लॉगिन है तो इसको, इस पे जाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे आएंगे, इसको थोड़ा जूम करते हैं, आते हैं और यहाँ पे जो मेरे चैनल का जो आइकन है इस पर हम क्लिक करते हैं। देखिए मेरा ऑप्शन आ गया, उस टाइम नहीं आ रहा था ना, लेकिन अब सारा ऑप्शन आ गया। इसमें हम क्या करेंगे, सेटिंग में जाएंगे। इसमें से हम सेटिंग में गए, सेटिंग में जाने के बाद से हम इसको थोड़ा जूम करते हैं। देखिए सेटिंग में जाने के बाद से ये मेरा पहले से ही एक चैनल है Technical With Entertainment, ठीक है। और हम YouTube चैनल, देखिए यहाँ पे क्या है, क्रिएट ए न्यू चैनल का ऑप्शन है, तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे क्रिएट ए न्यू चैनल पे। देखिए हमने क्लिक कर दिया और यहाँ पे क्या है, create a new channel, create a brand account. तो नया चैनल क्रिएट करने का यहाँ पे क्या है, ब्रांड अकाउंट नेम यहाँ पे आपको देना होता है, तो हम यहाँ पे दे देते हैं। जैसे मैं अपना नया चैनल क्रिएट करना चाहता हूँ ट्रेंडिंग टॉपिक्स, हम एक नया चैनल क्रिएट कर रहे हैं ट्रेंडिंग टॉपिक्स के ऊपर, तो हम इसे क्रिएट पे क्लिक कर देंगे और <clears throat> ये प्रोसेसिंग होगा। ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है, नेट थोड़ा स्लो। देखिए ये मेरा नया चैनल क्रिएट हो गया। लेकिन क्या है कि दोस्तों आप जब भी नया चैनल क्रिएट करेंगे तो उस पर आपको स्टार्टिंग से ही काम करना पड़ेगा। जैसे उसका जो भी बैनर है, जो भी आ, जो भी आ, उसके चैनल के टैग है और हर चीज़ आपको स्टार्टिंग से ही इस पर वर्क करना पड़ेगा, आपको हर चीज़ स्टार्टिंग से बनानी पड़ेगी। ये चीज़ है। ट्रेंडिंग टॉपिक से नाम से मेरा चैनल क्रिएट हो गया और इसमें हम अपना इस चैनल पे हम अपना बैनर आर्ट वगैरह ये सारा ऐड कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और धीरे धीरे हम अगले वीडियो में बताएंगे कि कैसे इसको, देखिए हमारा चैनल तो फिलहाल क्रिएट हो चुका है, कैसे हम इसको आर्ट और चैनल आर्ट वगैरह सारा कैसे हम ऐड करते हैं, टैग कैसे देते हैं इस चैनल चैनल का टैग और जो भी इसके फीचर्स होते हैं, धीरे धीरे अगले वीडियो में या इसके बाद के वीडियो में हम बताएंगे। तो फ़िलहाल तो हम इतना केवल हमें जानना था नया चैनल कैसे क्रिएट करते हैं। तो ये रहा आपका कि कैसे नया चैनल क्रिएट करते हैं, आपने ज़रूर से सीखा होगा। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ वीडियो का अंत करते हैं। अगले वीडियो में फिर हम बताएंगे कि कैसे इसको चैनल आर्ट वगैरह इसमें क्रिएट करते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद आपका, और इसी के साथ वीडियो का अंत करते हैं।